नमस्कार, मैं मम्ता चोरे, निमाडी रसोई में आपका स्वागत है कैसा हो कि जीरो वेस्ट के इस आधुनिक्ता के आगरह को हम अपने वेंजलों में शामिल कर ले इसी थीम को लेकर हम आज बनाने जा रहे हैं कद्दू के छिलके की चट्नी एक बार फिर कद्दू के छिलके की चट्नी, कद्दू की बनाईए सबजी और छिलके की हम बनाएंगे चट्नी तो आईए देखते हैं इसके लिए हमें किन चीजों की जरूत है दिए जीरा एक चमज, धनिया पाउडर एक चमज, आधा चमज लाल मिर्च, दो चमज तिली, चुटकी भर खींग, स्वात के अनसार नमक, दो चमज तेल और लगभग एक किलो कद्दू के कद्दू कस किये हुए छिलके पहले मैं आपको बताती हूँ कि इसको कद्दू कस कैसे करना है हमें सिर्फ चिलका ही किसना है, चिलके की नीचे का जो हरा भाग है, वहां तक इसको हमें किसना है उपर का भाग इसके साथ में नहीं आना चाहिए थोड़ा सा कद्दू, मैंने कद्दू किकर कर आपको दिखाया है, हम देख सकते हैं चिलका काफी गीला है, इसको हम एक से दो घंटे के लिए फैला देंगे, जिससे कि हमें इसे सेखने में आसानी रहेगी, मैंने ये फुछ कपयदू के छिलके पहले से सुखा के रख लिए हैं आईए, अब हम भीनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम तेल को गर्म करेंगे हमारा तेल गर्म होचुका है अब हम इसमें सबसे पहले जीरा डालेंगे गैस को दीमा करके हम इसमें तिल्ली भी डाल देंगे तिल्ली तर तर आने लगी है अब इसमें हम हीम डाल देंगे इसी के साथ हमारा कद्दू कस्पिया हुआ छिल्का डाल देंगे दीने आज पर हम इसे सेखते रहेंगे क्योंकि यह नरम है इसलिए थोड़ा समय लगेगा इसे सेखने में लग बग 15 मिनिट का समय से सेखने के लिए लग जाएगा हमें कि हमें इसे क्रिस्पी होने तर सेखना है अभी बाकी मसाले हमारे बाकी है थोड़ा सेखने के बाद में ही हम बाकी मसाले डालेंगे इसमें थोड़ा सा गिला बन जादा रहता है इसलिए हम बीज बीश में जरुत के हिसाथ से गैस को थोड़ा बढ़ा सकते हैं करीब 5-7 मिनिट में देख रहे हैं कि हमारे ये कद्दू के छिलके क्रिस्पी होने लगे हैं हलके से ब्राउन होने लगे हैं अब हम बचे हुए मसाले धनिया लाल मिर्च और नमक भी इसमें डाल जाएंगे ताकि वह भी थोड़े इसके साथ में सिख जाएंगे हलके हलके चलाते रहेंगे एक मिनिट में हमारे मसाले पिसिक चुके हैं अब हम गैस को बंद कर देंगे गरम कड़ाई में ही ये हमारे फिलके पिस्पी होते रहेंगे गरम कड़ाई में एक से दो मिनीठ हम उनको फैला के रख देंगे ताकि ये बराबर क्रिस्पी हो जाए ये अभी काफी गरम है ठंडे होने तक ये पूरी तरह से क्रिस्पी हो जाएंगे अब हम इसको बॉल में निकाल लेंगे हमारे कद्व के छिलके की चटनी तयार है ये दिया आप चाहे तो कुटि हुई सिके मुफिली भी इसके ऊपर से डाल सकते हैं बहुत स्वाधिष्ट कद्व के छिलके की चटनी तयार है आशा करती हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा, मैं इसी तरह के वेंजन आप लोगों के साथ शेयर करती रहूंगी, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, एवो नीचे दिये गए कमेंट्स बॉक्स में अपने सुझाओ जरूर दीजिए, झाल